दोस्तो वीडियो बहुत बड़ा है अगर आप पूरा वीडियो नहीं देखना चाहते तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे वहां मैंने इस वीडियो के सबी चेप्टर्स और वो कहां से सूरू हो रहे हैं वो टाइम स्टेम भी लिग दिया है आप किसी एक टाइम स्टेम पर क्लिक करेंगे तो वीडियो वहीं से सूरू हो जाएगा चाहते हैं आज का चप्टर द्वारका पूरी का विश्व कर्मा द्वरा निर्मान स्रीकिष्ण द्वरा जादवों को बसाना और बल्राम जी का रेवति के साथ विवा विसम बंजी कहते जन्म परश्चा दुर्ग के लिए उपजुकत स्थान देखने की इच्छा से वे उस प्रदेश में घुमने लगे हमने पिछले चप्टर पर पढ़ा था कि स्रीकिष्ण विश्णू जी का ध्यान करते थे विश्णू जी का मतलब है आत्मा उस समय कुल के बड़े बुड़े गोस के साथ दूर्ग निर्मान का कार्या अरंबक गिया अरंबक कर दिया ततप्रश्चत वक्ता में स्थेष्ट केसी हैं तक अमर लेंज स्रीकिष्ण ने जैसे विद्तासुर के वेरी इंद्र देपताव से कोई बात कहते हैं उसी प्रकार यादवो से कहा यादवो मैंने देप सदन के समान इस भूमी का निर्मान कर लिया है आप सब लोग देखें मैंने इसका नाम भी निस्चित कर लिया है इससे इसकी ख्याती होगी मेरे द्वारा इस भूतल पर निर्मित हुई ये पूरी द्वारबती के नाम से प्रसिद्ध होगी तथा इंद्र की अमराब के समान रमनिया दिखाई देगी मैं इस पूरी के वेही चिन वेही मंदीर वैसे ही चोरा है उसी तरह के सड़के और वैसे ही उत्तम अंतपूर बनाऊंगा जैसे कि अमरावती में हैं जैसे देपता अमरावती में आनंद भुक्ते हैं उसी प्रकार उग्रसे नादी आप बास करें गरों के सिलानियास की समागिर्या संग्रा करके लाई जाए तीरा हो और चोरा हो के कलपना की जाए मतलब कैसा होगा ये सोचा जाए सड़कों के लिए भूमी का माप किया जाए ततराजमयल में जाने का जो मार गए है उसके लिए भूमी ना पी जाए ग्रियर नि काम करने वाले मजदुरों को काम करने के लिए लगा दिया जाए तो दस्तों वीडियो के नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब लिखा हुआ है उसको दबाके बेल आइकन ओल कर लिजिए लेटेस वीडियो अब्रेट्स के लिए भगवान श्रीकिष्ण के ऐसा कहने पर सब या लेकर भूमी को नापना अरंब किया वेवास्तु देपता के पूजन आदी कर्मोवी वीदि प्युर्वक संपना करने लगे तत्प्रशक्त परम बुंदिवान भगवान श्रीकिष्ण ने वहां कारीगरों से कहा कारीगरों तुम लोग यहां हम यादवों के लिए नवतार श्रीकिष्ण किसको भगवान मानते थे और किसका मूर्ती रखते थे उस समय मंदिर बनाने का मतलब है कि एक मूर्ती रखकर उन भगवान का ध्यान करना भजन करना धूब जलाना यह सब पुजा का मतलब नहीं हुआ करता था तो उसकिष्ण ने कौन से मूर्तिस् अच्छा कह कर विदिपूर्वक दूर्ग कर्म दूर्ग निर्मान समधि प्राव कार्या जैसे नीम खोदना आदी और सदकार करके यतोची तृति से बिभिन्न दूर्ग और मंदिरों का निर्मान किया तथा उनमें करमश ब्रह्मा आधि देपताओं के लिए स्थान बनाएं ब्रह्मा के लिए जगा बनाया ठीक है ब्रह्मा का मूर्ति का स्थापना किया और और किन किन का किया चलिए पढ़ते हैं उन्होंने जल अगनी इंद्र तथा सील ओकली इन चार देपताओं के लिए चार द्वार बनाये अथवा सुध्याक्ष आदिचार देपताओं के लिए द्वारों का निर्मान किया तो ब्रह्मा का किया इंद्र का किया जल का किया लेकिन महादेब और विश्नु का नहीं क्योंकि वो खुदी विश्नु के सोरूप थे ठीक है और महादेब का इसलिए नहीं क्योंकि एक देपता है वो भगवान नहीं है यह मैंने पहले भी पड़ा है और स्रीकिष्ण ने भी दिखाया आप लोगों को आप चाहे तो इन से सीख ले सकते हैं अगर मन हो तो उन कारिगरों ने सुध्याक्ष्य इंद्र भलाट और पुष्पदंत की भी मूर्दिया बनाई और उ पूरी का सिख्र निर्मान हो जाई देव बस उनके वितर पूरी का सिख्र निर्मान करने कराने वाली निर्मल बुद्धी का उद्य हुआ जो यादरव का प्रिय और आद्बुद्य करने वाली थी उन्होंने सोचा देपताओं के प्रधान सिल्पी प्रजापति पुत्र व मानना था ठीक है इससे तो यही पता चलता है वे अपने बुद्धी के अनुशार इस पूरी की स्थापना करेंगे मानी मान ये बात सोच कर भगवान श्रीकिष्ण एकांस्थान में विश्व कर्मा के आगमन के लिए दिपताओं की और उनमोख हुए इसी समय परम बुद्ध इवान सिलपाचारिय सुर्शेष्व विश्व कर्मा से किष्ण के सामने आकर खड़े हो गए विश्व कर्मा बोले उत्तम भरत को धारन करने वाले विश्व देव मुझे इंद्र ने आपके पास सिग्रे बेजा है मैं सेवक आपके सेवा में उपस्तित हूँ आग्या दी और आप तीनों में कोई अंतर नहीं है मा बाहू आपकी बानी तीनों लोकों का ज्यान कराने वाली है आप मेरे पती उसी का प्रयोग कीजे मैं सिलप सास्तर का पारदासी आपके सामने खड़ा हूँ आगया दीजे कौन सा कारे करू बिश्व कर्मा का ये बिना युक्त पुर्वकाल में देपताओं की जो गुप्त सभा बैठी थी जहां हम लोग उपस्तित थे वहां तुम भी थे अता देपताओं का जो गुर्ड प्रयोग ने उसे तुमने भी सुना ही है अता या मेरे रहने के लिए अवशे ही सुन्दर सदन का निर्मान करना होगा उत्तम ब्रद्धारी देव मेरे निमित्त अपने सिल्पक कोशल का प्रजशन करने के लिए तुमें इस नगरी को बसाना और इसके भवनों का निर्मान करना है ये पूरी सब और से मेरे प्रभाप के अनुरूप ग्रियो दरसुजबित हो मामते जैसे स्वर्ग में अमराब तुम्हें वैसा ही आप बनाना है जैसे की बैकम्ट धाम में हैं जिससे यहां के सब मनुष्यों मेरा इस पूरी का तथा यदुकूल का बैभब देख सके उनके ऐसा कहने पर गुद्धी के सौमें प्रजापति विश्र कर्मा ने आना ऐसी मान कर्म करने वाले देव सत्रु विनासक स्री कृष्ण से कहा प्रभू आपने जो कुछ कहा है वो सब मैं करूंगा परंतु पूरी के लिए जो भूमी है यह इस बिशाल जन समुद्र के लिए पर्यापत नहीं होगी पुरुश्यत्म आप चाहे तो यह विस्तित हो सकेगी मेरी इच्छा है इसका सुन्दर विस्तार हो इसमें चारो समुद्र मुतिमान होकर बिचरेंगे यह इदि जल के सौमी समुद्र कुछ भी छोड़ सके तो यह पूरी भाली बाती विस्तित है वंगुत्तम लक्षिनों से संपना हो सकी कि विश्व कर्मा कैसा कहने पर वक्तामे सीक्रिस्ट ने जो पहले सही स समुद्रों से भूमी लेने का निश्चे कर चुके थे सरीताओ के सौमी सागर से बोले समुद्र यदि मेरे प्रति तुमारी आदर बुद्धी है तो तुम मेरे कहने से बारा यूजन तक जलासे हो में अपने जल को समेट लो तुमारे जगा देज देने पर यहां बनने वा नदो और नदियों के अधिपति समुद्र ने मारूत योग वायू के संकोष द्वारा अपने जलासे के जल का उपर संगार करके उतनी भूमी छोड़ दी पूरी का वो विशाल वास्तु देखकर विश्च कर्मा को बड़ी प्रसंता हुई मतलब उस समय समुद्र थोड़े निवास करने के लिए तयार हो जाएए प्रभू मैंने मन से इस स्रेश्ट पूरी का निर्मान कर लिया है अब थोड़े ही समय में ये ग्रिया की पंक्तियों से लंकित रमनियों पूरी में के रूप में टकट हो जाएगी इसके दरवाजे बहुत ही सुन्दर होंगे इसमें सब और सुन्दर बंदबारे लगी होंगी तीले परकोटे और अटालिकाए इस पूरी को केयूर के समान सुसोबित करेंगी ये पूरी भूतल पर पित्वी की चोटी के समान मानी जाएगी विश्ट करमा ने इस पूरी के देपुचित प्रदिस में स्रुकिषने के लिए ब अलग रूम बने हुए थे बातरूम जाने के लिए विश्ट करमा ने मानसिक प्रयत्न के द्वारा उस कमनिया ब्यश्ण पूरी प्रद्वारका पूरी का निर्मान कारिय संपन्न किया कितना दिन में किया ये नहीं लिखा है उसके द्वार सिल्पर सास्तर की विदी के द्वा बढ़ते से नाना प्रकार के क्राई विक्रे की वस्तूओं और दुकानों से वह भरी हुई थी मतलब खरीदने बेचने वाली वस्तूओं का दुकान था हुआ पर जिससे व्यापार करते थे ऐसा जान पड़ता था मानों आकास में विचने वाली पूरी फित्वी प प्रकार रहे थे इस अवस्ता में वो ड़की हुई आंगवाले विसाल लोचना बनिता के समाज जान पड़ती थी उसके चोरा है बड़े समरिद्य साली थे उसके उची उचे महल बादलों से ब्याप्त हो रहे थे उस पूरी में कोटी सरस्त्र गलिया थी और उजल राजमा मर्गे से उसकी उतकरिष्ट सोबा हो रहे थी जैसे इंद्रपूरी स्वर्ग की सोबा बढ़ती उसी प्रकार वो समुद्र की सोबा बढ़ती थी वो भूतल पर संपूर्ण रतनों के संचे से सुजब दोने वाली एक मात्र नगरी थी द्वारकापूरी देप्ताओं के लि समुद्र के कोलाल से गुंचती रहती थी और जल के समय समुद्र के प्रबा और उतपलतरंगों के कारण वहां की वायू सदा सीतल बनी रहती थी समुद्र के जल प्राए टट पर लायराते हुए कमनिया उपबनों के द्वारा बढ़ी हुई अपने अनुपाम कांती से वो द्वार का पूरी मनुष्ट के मन को मोर लेती थी और नक्षितों से युकता कास की पाती सभापाती थी सुरे के समान बर्ण बाले सुबर नमे परकोटर से गीरी हुई वो नगरी कमपीर गोस बाले सोरना निर्मित भावनों और स्वेत बादलों के सदस उजल द्वारों औ टलिका उसे सुस्तोबित होती थी कहीं कहीं बहुत उचे मान लोग किछाय हैं उसकी विसल सड़ के अच्छादित हो रही थी ऐसे द्वार का पूरी में स्रिकृष्ण दता समस्त यादब नंदन निबास करने लगे वो पूरी अविश्ट जनों से ही भरी पूरी थी जैसे चंद्रमा आकास को प्रकासित करते हैं उसी प्रकार भागवान श्रीकिष्ण उस पूरी की सभाव बढ़ाते थे इंद्रपूरी के समान द्वार का पूरी का निर्मान करके देव विश्व कर्मा भागवान श्रीकिष्ण द्वार समानित हो स्वर्ग लोग में चले गए य आत्मा ज्यानी भागवान श्रकिष्ण के मन में ये विचार उठा कि यहां के लोगों को ये दी मैं ध्यान से त्रिप्त कर सकता तो बहुत अच्छा होता तब उन भागवान उपंद्र ने कुबेर के संपर्क में रहने वाले निदियों में उत्तम निदी संक का रात्री के सम समय अपने भवन में आववान किया भगवान श्रकिष्ण ने मेरा आववान किया है ये जानकर निदियों का राजा संग स्वयमी द्वार का नात के समीब आ गये तो दोस्तों उस समय लोगों की मेंटल एबिलिटी ठीक है मानसिक शक्ती जब और ध्यान के दोरा इतनी बढ लब था उस समय मानसिक शक्ती से लोग अपनी सरीर की शक्ती को भी बढ़ाया करते थे क्योंकि मानसिक शक्ती सरीरिक सक्ती से बढ़कर होता है उस संकने बिनाई पूरुबक हाथ जोड़कर धर्ती पर माथा टेक कर कुवेर के ही समान भगवान श्रकिष्ण को प्रनाम किय और इस प्रकर कहा भगवन मैं देपताओं का बित तरक्षक हूँ मावाँ ये दुनादन मुझे क्या करना होगा जो कार्य हो उसके लिए मुझे आग ग्या दीजे तब स्रीकिश्ण ने उस संक नामग उत्तम गुवप से कहा इस नगर में जो निधन या अलप धन बाले मुझे हैं उनको धन से परिपूर न कर दो मैं इस नगरी में किसी भी ऐसे निधन मनुष्ण को नहीं देखना चाहता जिसे बोजेना मिलने के कारण उपबास करना पड़ता हो जो दूरबल और मलीन हो तथा दीजिये कहकर किसी के सामने हाथ पहला तथा भीक मांगता हो बि साही किया इस तरह पूर्बकाल में महात्मा केशव की पूरी द्वारका में कोई मनुष्यों किसी तरह भी नेधन अतवा भागया ही नहीं रह गया दूरबल या मलीन भी नहीं रह गया मतलब स्रीकिश्ण ने गरीबी मिटा दी ततपस्चात यादव का प्या करने वाले अधरन किये हुए थे सेवा में उपस्तित हुए और बोले देव मैं सिगरगामी तता सरवत पहुचने में समर्थ हूँ मुझे आपकी कौन सी सेवा करनी है अनक मैं जैसे देपताव का दूथ हूँ उससी तरह आपका भी हूँ जगत के प्रान सरूब वायु देव मुर्ति ले देपताओं के यहां से सुधर्म नामक सवा का यहां उठा ले आओ यह सरस्त धर्मात्मा तथा पराक्रम यादव उसी सवा में बैठे जो शन भंगूर ना हो जो सवा अक्षे रमन्या इच्छनुसा सर्वत्त चल सकने वाले तथा सवा सदों की इच्छा क्यानूरूप स्वरूप धारन करने वाली है वो सुधर्मा सवा अपने भीतर इन समस्त यदोबंक्सियों को धारन करे ठीक उसी दरजे से वो देपताओं को धारन करती है अनाया सिमान कर्म करने वाले स्रिकिष्ण का संदेश लेकर अपने ही समान गटिपाली वायु देव स्वर्ग और उनकी अनुमती से सुधर्मा सवा को लेकर वे पूनों भुतल पर आये अनाया सिमान कर्म करने वाले सुधर्मा अत्मा स्रिकिष्ण को वो सुधर्मा नामक देव सवा देकर वायु देव अंतर ध्यान हो गए यानि चले गए सिकेष्ण ने द्वर्कापूरी के मद्यबाग में उस सुधर्मा सवा को स्थापित किया जैसे स्वर्ग में देवताओ की सवा है उसी प्रकार भुतल पर वो प्रमुग यादवों की सवा हुई इस पकर अभिनाशी स्री हरी दिव्यवगो और समुद्र के जल से प्रकट हुए रतनों से अपनी पूरी को युवती स्त्री की बाती अलंकित करते थे उन्होंने सब के लिए धर्म की मर्यदाई बांदी बेपारी और प्रजाजनों सिन्रपतित प्रजाबर्ग के सासों को क जियान और रस्ते शिक्षत प्रजान किया था बधिवान सिक्षने ने यादवों के बंकसदर इस बड़े बुड़े पूरुस को सबी कारें में सलाह देने के लिए आवांतर मंत्र के पदबर तापित किया था रतों में आती रती दारुक फगवान सिक्षने का सार्ति था युद्धाओं मेसेश साथते की ही समस्त युद्धाओं के प्रजान बनाए गये थे इस प्रकार समस्त लोगों के तष्ट आने के कितिवारे फगवान सिक्षने इस प्रकार बेदानति व्याबस्ता करके द्वारकापुरी में यादवों के साथ आनंदपूरबक रहने और उन्होंने अपनी बेटी बलराम जी को दिया था वो सत्यूक के लोग बहुत बड़े होते थे तो बलराम जी ने उसे दबा कर बौना किया था और उसे अपने आकार का बना कर रेविती के साथ साधी किया था ये बिलकुल जोटी कहान ही है पता नहीं ये फेक स्टोरी कह से पहलती है आपने यूटूब पर भी देखा होगा कुछ लोग वीडियो बनाते हैं देखिए ऐसा कुछ नहीं लिखा गया है कोई भी सत्यूग का इंसान द्वापर यूग में आ नहीं सकता ठीक हाला कि एक मुचकुंद रिसी थे श्रीकृष्ण काल्याबन से भागते ये फेक स्टोरी है आपने ये पता लगा लिया आज ठीक है आब नेक्स चेप्टर उसके बार नेक्स चेप्टर भगवान श्रीकिष्ण के द्वारा रुकमिनी का अपहरन या हरन तथा जादो बीरों का जरसंद और सिसुपालादी के साथ घोर युद्ध बिसम पंजी कहत जनमेचे इसी समय प्रतापी जरसंद छेदी राज का प्रिया करने की इच्चा से राजा को एकत्र करने का उद्योग किया उसने सर्वत्र ये समाचार भेज दिया कि भिश्मक की पूत्री रुकमिनी तथा राजा श्रीशुपाल का विवा होने वाला है इसमें केबल सुब जरसंद ने जोर देकर बुलवाया मतलब जोर राजा स्रीकिष्ण के समान पराकर्मि था राज जरसंद ने उसे बुलाया पॉंड़क बासुदेप के मावली और पराकरम संपन्णा पुत्र सुदेप को भी जो पिथक एक अश्वनी सिना का अधिपती था जरसंद ने दव पाप डालकर उसे भी बुलवाया एक लब्य के महावाली एबंग पराकमी पुत्र को पांडेयराज के पुत्र को कलिंग देस के आधिपति को स्रिकिष्ण ने जिसका अप्रिया किया था उस राजा बेनुधारी को करत पुत्रंग शुमान एबंग शुद्ध्धर्म को बलपूरबग बुलाने की चेश्टा की थी अबिसाल सेना से युक्त राजा भगदत शल माबरी शाल्ब बहुत बड़ी सेना वाले बुर्षवा और पराकमी कुंती भी लिया ये सब लोग सुम्ही वर्षवाल की बारात करने के लिए बोज राज भिश्मक के भवन में पदा रहे थे जनमजे ने पूछा दुष रेष्ट बेद बेत्या में उत्तम कांतिमान राजा रुकमी किस देश और किस कुल में उत्पन न हुआ था विश्मपान जी ने कहा राजन राजेसी यादव के विदर्बन आमाग एक पूत्र था जो बिंद्यगिरी के दक्षिन पर्ष में विदर्बन आगरी में निवास करता था बिदर्ब के करत केशिक आदी बहुत से मावली पूत्र हुए जो परकम संपन था पितक पितक बंग्षों के प्रवत्तक नरेश थे राजेसी यादवो के ही बंग्ष में भौम से विश्नी बंग्षी राजाओं की उत्पत्ती हुई थी करत के वंच में अंग्चुमान और केशिक के वंग्षच भिश्मक हुए है भिश्मक को ही एक राजा हिरन्य रोमा और दक्षीना श्वेर कहते हैं जिनोंने कुंडीन पूर में रहकर आगस्तमुनी के द्वारा सुरक्चित दिसा दक्षीना का सासन किया था प्रजानात उनी राजा भिश्मक का पूत्र रुक्मी था तथा रुक्मी नी भी उनी की कन्या थी मावली रुक्मी ने द्रूम से दिव्यास्तर प्राप्त किये थे साथ जमादेगनी नंदन परशुराम से उसको ब्रहमास्तर की प्राप्ती हुई थी रुकमी अद्बुत कर्म करने वाले श्रीकिष्ण के साथ सदाहिस परदा रखता था राज याने रुकमी के रूप की समानता करने वाली इस पितिवी पर रुकमेनी के रूप की समानता करने वाली सुन्दरता का समानता करने वाली इस प्रित्वी पर दूसरी कोई स्त्री नहीं थी महातेज़स्वी वश्टदेव नदन स्रीकिशने का उसका परिशे सुनकर ही उसे चाने लगे थे तो दूस दूस त्री का प्रसंग्सा करने के लिए हम ऐसा से ही ऐसा बोला जाता है कि दूसरी को इस त्री नहीं है इसका कहने का मतलब यह है कि उसके प्रसंग्सा या रिस्पेट करने के लिए ऐसा कहा जा रहा है इसी प्रकार रुकमे नी भी स्रिकृष्ण की प्रसंग्सा सुनकर ही उन्हें चाने लगी थी उसकी इच्छा थी कि तेज बेरियो और बाल से संपरन स्रिकृष्ण ही मेरे पती हो मावली रुक मी स्रिकृष्ण से दोयस रखता था इसलिए उसने स्रिकृष्ण को अपनी बहीन नहीं दी दोस्तों स्रिकृष्ण ही है जो सबसे पहले प्रेम विवा सुरू किया था ठीक है और स्रिकृष्ण ही ऐसे थे जो दोस्ती में फ्रेंकनेस ले आये थे मतलब मित्रता को एक और फ्रेंकनेस के साथ बनाया था ताकि द्रौपदी के साथ हो या आजुन के साथ उनका रिष्टा ही था स्रीकिष्ण नहीं ये सभी मन के रिष्टे सुरू किये थे कंस का वद्द सुनकर उसे बड़ा संताफ हुआ था वो सदा यही सोचता था कि श्रीकिष्ण कंस द्रौई है इसलिए उनसे याचना करने पर भी रुकमी ने आमित्युस्वि स्रीकिष्ण को रुकमी नहीं दी पित्री पती राजा जरासंद ने छेदी राज सुनीत के पुत्र शिचुपाल के लिए भैनक परकर में भिश्मक से उनकी कन्या रुपमेनी को मांगा था चेदी राज उपरीचर वर्षु के एक पुत्र का नाम भियाद्रत था जिसने पुर्वकाल में मगदेश के वितर गिरी ब्रज नामक नगर का निर्मान करया था उसी के वंच में महाबली जरासंद पैदा हुआ और दोस्तो एक और बात स्रिकिष्णे ने ही आभी जो बड़े बड़े कंट्रिस में आप सुनते हैं लिविन रिलेशन्शिप उसका भी स्रिकिष्णे ने ही थापना किया था मतलब उसी टाइप का ठीक वैसा तो नहीं था उस समय के हिसाब से जैसा उनको ठीक लगा अपरिचिद वस्तू के ही वंच में उन दिनों दमगोज पैदा हुए थे जो छेडी देश के राजा थे तो दोस्तो स्रिकिष्णे ने ऐसे बहुत से कर्म कियें जिससे पता चलता है कि किष्णे ही स्रेश्ट भगवान है कर्मों द्वारा साबित किया जन्म से नहीं ठीक है भगवान जो होते हैं वो कर्मों द्वारा बनते हैं महान जो होते हैं वो कर्मों द्वारा बनते हैं दमगोस के पांच भैनक परक्का में पुत्र हुए जो वसुदेव की भाइन सुबा के गर्ब से उत्पन्न हुए थे। उनके नाम इस प्रकार है शिशुपाल, दस्ग्रीब, रेंबिय, उपदीस और बली। ये सबके सब संपुर्न अस्त्रों के ग्यान में निपुन, बीर, परक्कमे और महाबली थे। जरसंद को टूंबी था था था, समान बंच में उत्पन्न हुआ था, इसलिए सुनीत ने अपना पुत्र शिशुपाल उसे सौब दिया था। शिशुपाल को जरसंद का सयोगी बना दिया था, जरसंद भी शिशुपाल को अपने पुत्र के समा और उसकी रक्षा करता था। बिश्नी बंच के सत्रु महाबली जरसंद को आगे करके छेदी राज ने बिश्नियों का अप्रिया चाते हैं उनके अने का परात किये थे। कंस जरसंद का जमाता था, जब वो युद्ध में स्रिकिष्न के हाथ में हाथ से मारा गया तब स्रि पराकमे भिश्मग ने उसका सिशुपाल के लिए बागदान कर दिया। तब राजा जरसंद अपने सायक दंतबकर के साथ सिशुपाल को लेकर विदर्व देश को गया। बुद्धिमान पॉंडरग वाशुर देव ने भी इस कारे में जरसंद का अनुमदन किया था। दोनों भाई भी अपनी बुगा की प्रस्नता के लिए वहां गये। साथ ही दुस्रे बल्चाली बिश्नी बंसी बीर भी रतो द्वारा वहां पदा रहे। पुद्धिमान सरी से सुसोबित हुई होती हुई सुंदर देवालाय में इंद्रानी की पुजा कहने के लिए चार गोड़ों से जुते हुए रत पर बैठकर जेश्टर नक्षेत्रों में राजमाहल से बाहर निकली उस समय वो विशास सिना से घिरी हुई थी। उस जात्र से उठी हुई गंभी सवाब बली मूर्ती मती भूदेवी के समान जान पड़ती थी। उससे देखकर ऐसा प्रतिस होता था मानों चंदरमा की सवब्यकिरन सुंदरी नारी का रूप धारन करकर पितवी पर उतरी हो बिना कमल की स्रेश लक्षमी हो अत्वा भाविश्टर मे होने वाली लक्षमी की सहाई का हो दिपताओं के लिये भी जिसका दर्शन होना अतेंद कटिंता उस रुक्मिनिक और स्रीकिष्ण ने जी भरकर देखा उसकी सुला बर्स की अवस्ता थी अंगों की कांती गौर्ण बन की थी उसके नित्र बहुती मनोहर एवंग विशाल थ वो पतले और लंबे कर्द की स्त्री थी उसके सारे अंग बड़े ही मनोहर थे उसका मुक चनर्मा के समान गौर कांती से सुसोबित था नक लाल और उंचे थे बहुए सुन्दर तथा सिर के बाल काले और घुंगराले थे वो रूप की दिश्टी से अत्तिंत कमनिया थी उस रूप यस और सुबा की दिश्टी से संसा में दूसरी कोई यूबती उसके समान नहीं थी उजल रिस्मी साड़ी पहने हुए राज कुमारी रूप मिनी रूप बती देवी सी जान पड़ती थी जैसे घी की आउती डालने से अगनी की ज्वाला प्रजलित हो उड़ती है उ उन्होंने अपना है दे उसी पर निशाबर कर दिया तरनातर महाबली श्रीकिष्णा ने बिश्ची भंष वے साथ करते विये का निश्चे करकी रूप मिनी को हर लेने का विचार किया इतने में ही देव पूजा का ये संपन्न करके रूप मिनी देवाले से निकालने लगी तो दोस्तो अगर स्रिकिष्ण ऐसा नहीं करते तो रुकमिनी के मर्जी के खिलाब साहिद दूसरी राजा से बिवा करा देते उसका भाई रुकमिनी देवी लए से निकलने लगी उसी समय स्रिकिष्ण ने सैसा पहुंच कर उसे गोद में उठा लिया और अपने उत्तम रत पर पहुंचा दिया इधर बलराम ने भी एक पेड उखाड कर अकरमन करने बले सत्रू का उसी से संगार कर डाला उस समय बलराम के आग्या पाकर समस्त यदुबन सिबीर युद्ध के लिए कमर कसकर तयार होगे वे उचे एवंग विसाल धोया से युकत भाती भाती के रतो गोडो और हातियो दोरा बलराम जी को चारो और से गेर कर खड़े होगे बलबान स्रिकिष्ण युद्ध का सारा भार बलराम तथा सात्तिकी पर छोड़ कर रुकमिनी को साथ ले सिगरही द्वरका पुरी को चल दिये मतलब बलराम और सात्तिकी दोनों युद्ध कर रहे थे और स्रिकिष्ण रुकमिनी को लेकर चले गे मलसुदन स्रिकिष्ण ने युद्ध का वो गुरुतर भार भलराम शात्तिकी के सिवा अकुरूर विप्रुतु गद कितबर्मा चक्रदेव सुदेव मावलिशारन नेप्रित शत्तु पराकमी भंगकार बिदु रध उगर्षेन कुमार संक सद्धुन राजदी देव मधूर प्रशेन चित्रक शत्यक पृतु तथा अन्यान विष्णी और अंदक भंगश के प्रमुग भीरो पर रख कर मतलब उन दोनों ही नहीं और भी बहुत सरे युद्धा थे उनके उपर रख का द्वारकापुरी को प्रस्तान किया उदर तंतबक्र जरासंद और पराकमी श्रीशुपाल कवज बांद कर श्रीकिष्ण को मार डाने की इच्छा से क्रोध में भरे हुए निकले पराकमी श्रीशुपाल अंगा बंगा करिंगत था पॉन्डर देशिया युद्धा और अपने मारती भायों के साथ युद्ध के लिए निकला उस समय रोस में भरे हुए विष्णी बंस के मारती भीरों ने जैसे देपता इंद्रों को आगे रखते हैं उसी प्रकर बलराम जी को आगे करके उन समस्तर सत्रू को आगे बढ़ने से रोक दिया उस मासबन में बेग से आगे बढ़ती हुए मावली जरासंद को सत्रू की ने च्छ नाराचों से मार कर घायल कर दिया अकुरू ने दंतबकर को 9 बानों से बेट दिया तब कुरूब राज दंतबकर ने 10 सिगरगामी बानों द्वारा अकुरू को भी बीन कर बदला चुकाया बिप्रितु ने साथ बानों से श्रिचुपाल को घैल कर दिया तब प्रतापी श्रिचुपाल ने आठ बानों से बिप्रितु को चतबिकत कर दिया तब गविशन ने च्छ आधी तांत ने आठ और ब्रियद्रद्दूर्ग ने पांच बानों से चेदिरा शिचुपाल को गहरी चोट पहुँचाई शिचुपाल ने भी उन सब को पांच पांच बान मार कर बदला चुकाया और चार बानों से विपृत्व के चारों गोड़ों को मार डाला इतना ही नहीं सत्तुर सुधन सिचुपाल ने एक भल्ल से ब्रियद्रद्दूर्ग का सीर काट लिया और गवशन के सरती को यमलोग पहुचा दिया तब मावली अबंग पराक्कमी विपृत्व अपने अशोहिन रत को त्याकर सिगरी ब्रियद्रद्दूर्ग से रत पर जा चड़े विपृत्व का साती भी तुरंती गवशन के रत पर जा बैठा और उसके बेक्षाली गोड़े को काबू में रखने की चेश्टा करने लगा फितो वेक कूपितो धनुश और बान हाथ में लेकर रत मारगों पर नित्यसा करते हुए सुनित पुत्र शिशुपाल पर बानों की बचार करने लगे चकरदेब ने पंक बाले बांड से मार कर दंत बकर की छाती चेट डाली फिर पांच बानों द्वारा उन्होंने युद्ध में पडरत को भी घाल कर दिया तब उन दोनों ने भी पैने पैनी धार बाले दस मारवों बेदी बानों द्वारा चकरदेब को गहरी चोट ने भी च्छ पैने बान मार कर युद्ध में बाली को आहत कर दिया तब बली न महा बली बिदूरत को बदले में तीस बान मारे दुसी और कितबर्मा ने युद्ध में पॉंडरक बासुदेब के पुत्रों को तीन बानों से घाल कर दिया साती उसके साती को भी मार डाला औ और उंचे ध्वच को काड़ गिराया तब क्रोध में भर हुए पॉंडर ने च्छ बान मार कर बतला चुकाया और एक भरल से कितब बर्मा का धनुस भी काड़ दिया निब्रित शत्रू ने बहुत से पहने बान मार कर कलिंग राज को बिन डाला तब कलिंग राज ने एक तुमर का प्रहार करके उसके कंदे पर घाव कर दिया परकमि कंक ने हाती के द्वारा अक्रमन करके अंगराज के हाती और अंगराज को भी तुमरों से घायल कर दिया अंगराज मतलब अंग के राजा और अंग के राजा कौन था कर्ण हना तब यही होगा तब अंगराज ने भी आनेक बानो द्वारा कंको को चोट पहुँचाई यहां पे कर्ण इसलिए नहीं लिखा गया है क्योंकि अंगराज कहने का मतलब यही है अंग का राजा उदर चित्रक, स्पकलो और महारती सत्यक ने कर्लिंग राज की सिना को सो नारचों से मार कर बित्रिनकाड डाला तरन तर कुपित्वी परकमी बलराम ने एक पत्रहीन बिक्चे के द्वारा युद्धिस्तल में बंगराज के हाथी और बंगराज को भी काल के गाल में बेच दिया लेकिन अंगराज पराजित हो गया है ऐसा भी नहीं लिखा गया है ठीक है यह भी द्यान दीजेगा बंगराज का वद्ध करके परकमी संकशन ने यानि बलराम ने धर्लूस हाथ में ले रत पर आउरूर हो भैंकर नारजु द्वारा बोस्ते के शिकों का संगार कर डाला तरनतर कुपित हुए परकमी बलराम ने छब बंगराज के अनेक महाधनुजन रोका वद करके मागदो की विचाल सिनाओं में सोच उने हुए भी रोक को यम्लोक पहुँचा दिया उन सब का संगार करके महाबावू बलराम ने जरास्तन पर धावा किया अपने और आते हुए बलराम को मागदराज ने तीन नराराचों से घायल कर दिया तब मुशलधारी बलदेव ने कुपित हो आट नराराचों से जरास्तन को चतबिकत कर दिया और उसके सुबनबुसी द्वच को एक भरले से काड़ गिराया बाणों की अबिष्टी करते और एक दूसरे को माते हुए उन बीरों में दिवश्चु संग्राम के समान घोर युद्ध होने लगा कुरोद में भरे हुए सस्त्र हाती हाती हो रत रतों से और रुसाबे से युखतो गुरसबार गुरसबारों से भीर गए हातों में सक्ती ढाल और तलवार लिए पैदल बीर पैदलों से जूचते और उनके मस्तक काट युद्ध में पितक पितक बिचाने लगे कबचों पर गिरा जाते हुए तलवारों और गिते हुए बाणों का मान सब्द पक्चों के चैचाने के समान सुनाई पड़ता था युद्धिस्तल में मामनेश्वी वीरों की प्रतिंचा की खिचने और सस्त्रों के टकराने का सब्द मेरी संक, मिदंग और बेनुओं की धोनी को अच्छा दित कर देता था नेक्स चेप्टर स्री क्षन के द्वारा रुक मीका पराज्याई यानी रुक मीनी का भाए ते रुक मीनी आदि के साथ स्री क्षन का वीवा हो और उनसे उत्पन नहुई संतनों का संग सिप्ट पर्चन रुकमीनी के साथ सिकिषने का साधी और रुकमीनी से पैदा हुआ जितने संताने थे जितने बच्चे थे उनका भी बर्नन बिशमबाई जी कहते जन्मे जए रुकमीने जब सुना कि सिकिषने रुकमीनी को हर कर लिये जा रहे हैं उसने कूपीत होकर भिश्मक के सामने ही ये प्रतिग्या की रुक्मी वला मैं युद्ध में सिखिशने का वद किये भी ना तथा रुक्मी नी को बापस लाए भी ना कुंडिन पूर में प्रवेश नहीं करूंगा ये सत्य कहता हूँ ऐसे प्रतिग्या करके कुरोद में भरा हुआ भी रुक्मी प्रचिंड आयूद और उचे दोश से सुसुबी दरत पर अडू हो विसाल सेना के साथ बड़े बेक से आगे बड़ा उसके पीछे दक्षिन भारत के बहुत से नरेश करत पुत्र अंशुमान शुतर्व तथा पराकमी वेनूदारी भी चले विश्मक के आन्य पुत्र भी जो रतियों में स्रेश थे रत के दोड़ा रुक्मी के साथ गे करत केशिक देश के सभी मुख्य महरतियों ने भी रुक्मी का साथ दिया उन सबने दूर तक रास्ता तै करके नर्मदा नदी के किनारे अपने प्रियत हमार रुक्मीनी के साथ रत पर बैठो हुई स्रेकिशन को कुरुत पूरबक देखा रुक्मी को अपने बल का बड़ा घमन्ड था उसने अपने साथ आई हुई सारी सिना को एक जगा खड़ी करके देरत यूद्ध करने की इच्छा से स्वयमी भगवान मुर्शुदन पर आक्रमन किया उसने 64 पहने बारों से स्रेकिशन को बिंड डाला तब जनादन ने भी समर में 70 बार मार का रुक्मी से बदला चुका दिया मावली और पराकमी श्रेकिशन ने बिजे के लिए पृतन से रुक्मी के दोईश को काट डाला और तदा उसके साथी के सीर को धर से काट लिया उसे संकट में पड़ा जान दक्षिन दिसा के समस्त राजा उन्हें स्रिकिष्ण को मार डाने की इच्छा रखते हुए उन्हें चारो और से घेर लिया माबव अंशुमान ने दस सुतरवा ने पांच और क्रोध में भरे हुए बेनुदारी ने साथ बाणों से उन्हें घायल कर दिया तक फराका में गोविन ने एक बांट से अंशुमान की छाती छेट डाली इससे ब्यतितो कर राजा अंशुमान रत के पिछले भाग में जा बैठा ततपचा से किष्ण ने चार बाणों से सुदरवा के चारों गोड़ों को माः डाला और बेनुदारी की ध्वजा काटकर उसकी दाइनी बाओं में गहरी चोट पहुँचाई इसी प्रकार सुदरवा को भी पांच बाणों से गायल कर दिया सुदरवा व्यता से पीड़ी तो दोच का सारा ले सांत होकर बैठ गया ततप्रचात करत केशिक देश के सभी मुख्य महारती बानों की बर्षा करते हुए भगवान शिकिशने पर चड़ा है को मार्ड गिराया अपनी सिना को भाकती देग रुकमी क्रोट के वश्बूत हो गया उसने पांच तीके बानों से स्रिकिशन की चाती में गहरी चोट पहुचा ही साती तीन पेने सयाकों से उनके साती को भी घायल कर दिया और जुके विगाडबाले एक बान से उनके धोच पर भी आघात किया रुकमी को सिगता पुर्वक बान मारते देख श्रिकिशन कूपित हो उठे उनने अपने बानों से रुकमी को घायल कर दिया और विजे के लिए प्रतन सील हुए रुकमी के धनुष को भी काट डाला फिर तो परकमी रुकमी दूसरे धनुस हाथ में लेकर अपने सामने आते हुए रुकमी की दलबार को श्रीकिष्णे ने काट डाला और गूपी थो कर तीन नाराजों से उसकी चाती चेट डाली तब संगय सुनने हुआ महाबहू राजा रुपमी पितवी को पतिदरिद करता हुआ मुर्ची थो कर गिर पड़ा मानो कोई महान और सुर्ब्रज से मारा गया हो तरनांतर मादम ने पुनो अपने बानो दोरा उस उन सब नरेश को घाल करना रम किया रुपमी को धराशाई हुआ देख सब नरेश भाग खड़े हुए अपने भाई को भूमी पर छटपड़ा देख उसके जीवन की इच्छा रखने वाले रुपमी नी भगवान श्रीकिष तो बलराम जी को आगे करके द्वारका पूरी की और चल दिया कमले श्रीकिषने के चले जाने पर शुतरवा रणबूई में आया और रुपमी को रद पर बिठा कर अपनी पूरी की और ले चला अभिमान और मत से उनमत रहने वाला रुपमी अपनी भईन को लोटा कर नाल का निर्मान किया जो इस बुतर पर बोजकर्ट के नाम से विख्यात हुआ उस मात यस्विभीर ने वहाँ बलपूरबग रहकर दक्षी अंदिशा का सासन किया और महाबो राजा भिश्मा कॉंडिन पूर में रहने लगे विश्नी बंश्यों की सिना के साथ जब बलराम जी प्रसनों कोई प्रिय पत्नी रुकमी के साथ रामन करने लगे तब वो श्रिकिष्न की जेष्ट पत्नी थी भाविनी रुकमीनी पति ब्रता सद्गुन बती रुप बती शुचिला और अन्यान उत्तम गुल्ण से संपन्न थी बल और पराकरम से युक्त श्रिकिष्ण ने रुकमीनी के गर्ब से दस पराकरमि पुत्र उत्पन्न किये जिनके नाम इस प्रकार है चारू देष्ण, सुदेष्ण, माबली, प्रदीम्न, शुशेन, चारू गुप्त, चारू बहु, चारू बिnd, सुचारू, वद्र चार इनके सिवा एक कन्या को भी उन्होंने जन्म दिया जिसका नाम चारुमती था, वे सभी पुत्र धर्म और अर्थ में कुशल, अस्तस्त्रों के ग्याता तथा युद्ध में उन्मत्तों का लड़ने वाले बीर थे, तरंतर महाबावु मदशुदन ने करल्यान स्वरूपा, उत्मकुल में उत्पन्न हुई अन्या आःट पत्रानियों के साथ विवा किया, इसका अलावा भी स्वर्वेक्ष्णी ने आइट पत्रानियों के साथ साधी किया, जिनके नाम है, कालिन्दी और कृष्णी बुअ राजा, दिधेवी के गर्ब से अबन्ती देश में नन्दजीत की पुत्री शत्या, जामवंद की पुत्री जामवती, रोहिनी जिसका दूस्या नाम भद्रा था केशिइग नरेश की पुत्री होने से यही कहके ही कहलाती थी, यह स्विक्षन की बुओा सूत कृति की कर्णेया थी, मदराज की शुशिला एबंग सूग लोजना पुत्री मनहर मुश्कनबाली लक्षमना सत्यजित की पुत्री शत्यभामा राजा शिब्य की तबगनी पुत्री जो रूप में अपसरा के समान थी इनके सिवा 16,000 और स्त्रिया थी उन सब के साथ अतूल पराक्का में श्रीकिष्ण ने एक ही समय उतने ही रूप धारन करके विवा किया 16,000 स्त्रियों की कहानी नेक्स्ट चेप्टर पे पढ़ने को मिलेगा जो आने वाला चेप्टर होगा दो-तिन चेप्टर में उन सब के वस्तर और आवशन बहुमुल्य थे वे सब के सब संपुनो मनमाचित भगो से संपन्न तथा सुख भोगने के योग्य थी उन सब के गर्ब से स्रिकिष्ण के शहस्र बीर पुत्र उत्पन्न हुए शहस्र मतलब एक हजार वे सबी पुत्र सास्त्र तकुषल बलवान महारती यग्यकर्ता पुन्यकर्मा महानवाग्यशाली तथा महाबली थे नेक्स चेप्टर रुकमी की पुत्री सुखांगी द्वारा स्वयंबर में प्रद्यूमन का वरन प्रद्यूमन पुत्र अनिरुद का रुकमीनी की पुत्री रुकमबती के साथ विवा और बलराम द्वारा रुकमी का वद बिसम बंजी कहते हैं जनमेजी तरने अंतर दिर्गकाल बैतित हो जाने के पस्चात सत्रों का दमन करने वले परक्रमी भी रुक्मी ने अपनी पुत्री का स्वेंबर रचाया उसमें रुक्मी का बुलावा पाकर विविन्न दिशाओं से बहुतर पामा परक्रमेशी संपन राजा और राजकुमार आए वहाँ बहुत से ने यदु कुमारों के साथ प्रदियूमन भी आए रुकमी की कन्या उन्हें चाती थी और प्रदियुम ने भी उस सुबलोचना राजकुमारी को पाने की इच्छा रखते थे उस बिदरबर राजकुमारी का नाम था सुबागी वो कांती और सुबाश संपन थी रुकमी की वो कन्या उन दिनों अपने रूप संदरे के लिए समझत भूमंडल में विख्यात थी जब सभी महामारेश्वी भूपार सुबंबर सभा में बैठ गए तब उस बिदरबर राजकुमारी ने आकर सत्तुर सुदन प्रदियुमन का बरन कर लिया प्रदियुमन संपूर नस्त्रों के ग्यान और प्रयोग में कुसल थे उनका सरी सिंग के समान सुद्रिय था वे नवजवग थे रूप में स्रिकिष्णे के उस पुत्र की समानता करने वाला संक्सा में दूसरा कोई नहीं था वो राजकुमारी भी नई अवस्ता सुन्दर रूप और उत्तम गुनसु संपन थी जैसे नरायनी इंद्र सेना अपने पती महर्शी मुद्दल के प्रती प्रेम करती थी उसी प्रका सुमांगी भी प्रदियुमन के पती अनुरक्त थी स्वेंबर समाप्त हो जाने पर सब राजा अपने अपने नगर को चले गए और प्रदियुमन नुस बिदरवराज कुमारी को साथ लेकर द्वारका चले आए बीर प्रदियुमन नुस के साथ उसी प्रकार रमन करने लगे जैसे राजन्नाल दमेंदी के साथ करते थे उन्होंने वेदरवी के गर्व से देव कुमार के समान तेजिस्वी पुत्रों को जन्म दिया, उसका नाम था अनिरुद्ध, वो अपने परकम पूर्णा कार्य दोरा भुमंडल के अनुपम बीर माना जाता था, वो धनुरवेद, वेद और निती सास्तर का पारंगत राजन, जब अनिरुद्ध युववस्ता में संपन्न हुए, तब रुकमिनी ने उनको पत्नी बनाने के लिए रुकमी की पौत्रों को जो सुबर्णा के समान गौर बर्ण वाली थी, उसका नाम था रुकमवती, जन्मेजे, राजा रुकमी अनिरुद्ध के गुनों से ही अक्रिष्ट होकर अपनी पत्री का विवा उनके साथ करना चाहता था, अतब रुकमिनी के अगरे से उसे राजी रखने के लिए राजा प्रद्युम्नी के प्रसुनता के निमे तो उस महाईशुस्पी राजा ने स्रीकिष्ण के साथ परदा रखते हुए भी बैर त्याग कर प्रसुनता पूर्वा कहा कि मैं अपनी पत्री अनिरुद्ध के लिए दे रहा हूं तब भगवान श्रीकिष्ण अपनी पत्नी रुकमिनी प्रद्युमनादी पुत्रगन भया बलराम तेदा अन्या विश्रिबंसी योद्धा के साथ सेना सहीद बिदर्वा देश में ग कुमारी रुकमाबती का पानी गरहन किया उस समय बिदर्व निवाशियों तथा यादवों के मन में बड़ा हर्स हुआ बिदर्वो दर्वा पुजित हुए यदुबंसी वहां देपताओं के समय आनंदपूरवग रमे हुए थे इसी समय अश्मग देपता आदी पती उदार्वित्ती बेनुदारी अक्षर शुष्रोबा चानूर कत पुत्रम शुमान कलिंग देश कादी बती जद सेन राजा पंजिवत था स्रीमान रिशिक नरेश ये सब अतेंद समय सली दक्षिनात्य नरेश एकांद में समध सली रुकमी के पास जाकर बोले आप अस्तर बिद्दा में कुसल हैं और हम लोग भी दूद किड़ा की इच्छा रखते हैं इधर बलराम दूद किड़ा में निपुन न जवा खेनने की बात पसंद आगी तरनातर वे समस्त भुपाल बड़े हर्स के साथ सुन्दर दूद सेवा में प्रविष्ट वे जिसमें सोने के खंबे लगे थे और जिसके आंगन को फूलों से सजाया गया था उस सवा में चंदन के जल से छिड़काब किया था सुन्दर माला और चंदन से लंक्रित हो उस सवा में प्रविष्ट करके वे सभी राजा सोने के सिंगासनों पर बैठ गए उन सब की यही इच्छाती की हम बलभद्रों को जीत ले तरन तर द्यूद किया में निपून ज्युआरियो दोरा अबर राम जी को अमर्तित किया गया वे बहुत अच्छा कहकर पसुन नता पूर्वक बोले अच्छा हम लोग साथ साथ खेलें आप लोग दाब लगए चल से जितने कीचा रखने वाले दक्चिनात के नरेस वहां स सरस्त्रमानी मोती एवं सुबरना ले आए फिर तो उन में दिवधारंबो हुआ जो परस परिक प्रेम का नाश करने वाला एवं कला का घोर स्थान है तर्था दुरवुद्धी पूरशो दोरा संगार करने वाला है बलदेब जी ने रुकमी के साथ जुआ खेलते समय पहले दस हजास लोने की मोरे दाव पर रखी मावली बलदेब जीतने का प्रेतनक करते ही रह गए परंतो रुकमी ने उस दाव को जीत लिया तत पर चाद उसने पूरा बलदेब का उतना ही सुबरना जीता रुकमी के द्वारा बारंबा जीते जाने पर स्रिकिष्ने के बड़े भाई बलद्राम ने उस मामरेश्पी रुकमी के दाव पर एक कड़ोर सुबरना मुद्राय लेकर रखी रुकमी अत्यंत कुटिल था वो हर्स में भर कर बोल उठा मैंने ही जीता सब राजा उसकी प्रसंग्सा करने लगे उसने हसते हुए वहां मुस्तल दावी बलद्राम जी पर अक्षेप किया ये स्रीमान बल्दे विग्दाहीन एवंग दुर्बल हैं ये अजय बनते थे परंतु आज इस अक्षेदूत में मुझसे पराजित हो गए मैंने इनसे अस्टंकर सुबरना जीता है रुकमी की ये बात सुनकर कलिंगराज हस से उल्लासित हो उठे व जब उन्होंने सुना और जब बिश्मापुत्र रुकमी अपने तीके बचनों से उन्हें निग्रहित करने लगे तब मावली रोहनी कुमार बल्राम जी उस तिरसकार को पाकर अत्तिन तो कूपी थो उठे ये दपी पे धर्मा गयते उन्होंने रोस पर विजे भी पाई थ तो भी उस समय उनके मन में बड़ा भारी रोस हुआ इतने पर भी उन्होंने धर्य पूर्बंग मन को काबू में किया और इस प्रकार बोला बिजर्ब नरेश दस सरस्त्र कोटी स्वरनम मुद्राओं का ये मेरा एक दूसरा दाओ है इसे ग्रहन करो और इस अधिक कोई दूसरी बात ना कहकर फिर उतना ही कहा कि बहुत अच्छा इसके बाद उसने हरस पूर्बा पासे बेके उस समय चार अंक वाला पासा गिरा उसके अनुसर बलदेव जी ने धर्मतव उससे हरा दिया था तो भी उस नरेश ने बलदेव जी से यही कहा कि आपकी विज़ लिया नरेशर उसकी यह कुटी लता पूर्णा बात सुनकर बलदेव जी को पूर्णा बड़ा करोध हुआ तथा भी उन्होंने उसे कोई उत्तर नहीं दिया तब गंबीर गोस्त के साथ वहां आकास बानी हुई जो मात्मा बलदेव के करोध को बढ़ाने वरी थी सिमान ब दाव में इसका सहयोग सतर सिद्ध हो जाता है इसने मन में उस दाव को सिकार कर लिया था ऐसा समझना चाहिए तो जुआ में तो यह सब होता ही रहता है यह फिर भी बलद्राम जी गुस्ता होगे आकास से सुन्दर धंग से कहा गया यह यह था तबचन सुनकर बलवान संकर जैसन उठकर खड़े होगे और उन्होंने सोने के बने हुई विचाल अश्टापद के द्वारा रुकमिनी के बड़े भाई रुकमी को पित्वी पर मार गिराया बिवाद में कुपित हुए यदुनंदन बलराम ने अपने उपर अक्षेप करने बड़े लुकमी को पटक कर अश्टापद से ही मार डाला वहां से हट कर अतिन तक कुरोद में भरे हुए संकस्तान ने कलिंग राज जैसन के सारे दांत तोड़ डाले और रोस से वेसिंग के समान डाड़ने लगे इसके बाद उन्होंने तलबार उठा का समस्तर राजाओ को भैबित कर दिया फिर दूद सवा के सुबर नमय खंब को उखाड कर बलवान में सेष्ट बलराम जी आगे बड़े गजराज के समाई तो बलराम जी बहुत ज़्यादा गुसा करते थे उन्हें बहुत ज़्यादा फ्रस्टेशन था इस बात से पता चलता है गजराज के समान उस खंबे को खंबे को खंच कर लिए जाते हुए संकरसन जब सवाद द्वार से बाहर निकले ताब उन्हें समस्त केशिक को भैबित कर दिया मतलब बलराम जी कुछ भी गलत होते हुए नहीं देखना चाते थे तुरंद गुसा हो जाते थे जबकि स्रिकिष्णों मुस्कुराने लगते थे क्योंकि उनको ग्यान था इस प्रकार चल कपट में चतोरुकमी को मार कर यादर प्रबर बलराम ने समझतर सत्रों को उसी तरह भै में डाल दिया जैसे सिंग छोटे पसू को भैबित कर देता है तरनातर सजिनों से गिरे हुए बलराम अपने सिवीर में गए और दूद सभा में जो कुछ हुआ था वो सब समय में उन्होंने स्रिकिष्ण को बता दिया उस समय महा तरिस्पे स्रिकिष्ण ने बलराम जी से कुछ नहीं कहा वे अपने आपको किसी तरह समाल कर बड़े कस्ट से आंसु बहाने लगे भगवान बशुदेब ने पहले रुकमीनी के प्रतिस्निया के कारण उसके जिस बड़े भाई को नहीं मारा था वही बज़ेधारी इंद्रे के समान बलबान और सत्र बीरों का संगार करने वाला रुकमी बलराम जी के हाथ से चुटे हुए अस्टापद के द्वारा मार डाला गया बिश्मक पुतर राजा रुकमी मान बल पराकरम संपन्न था वो द्रूम और पर्स्राम जी सरस्तर बिद्या पाकर उनी दोनों के समान पराकरमी हो गया था रुकमी वीद्वान, जुद्धु को सिल और नित्ती जग्य करने वाला था उसके मारज जाने पर विश्णी और अंदग बंश के सभी वीर उदास हो गए बिस्म बंश कहते जनमे जए भाई के मारे जाने से मावगा रुकमीनी आत्वानी में बिलाप करने लगी रुकमीनी रोने लगी क्योंकि उसका भाई रुकमी को बलराम जी ने मार दिया था उन्हें रोती बिलक्ती देख भगवान श्रकिष्ण ने सांतना दी परसेश्ट ये मैंने तुमें रुकमी के बद का जतापत वित्तांत बताया है साती ये भी सपष्ट कर दिया कि उन विष्णी बंसियों के साथ की स्पकर बैयार हुआ था माराज विष्णी बंसिय भी वहाँ से सब परकर के धान लेकर बलराम श्रकिष्ण का अस्रे लेकर द्वरकापुरी को चले गए निक्स चेप्टर नरकासूर का परिचय द्वरका में इंद्रक आगमन और स्रीकिष्ण से नरक बद के लिए अनुरोद सत्यवामा से स्रीकिष्ण का पारजोती स्पूर में गमन तथा उनके द्वराम मुरू निसुन दो हाईगरी बिरुपाक्षा पंचोवानाद अन्यनासू तता नरकासूर का बद जन्मजे ने पूछा मामने रुकमी के मारे जाने पर दोस्तो मैं सिर्फ रिशेर्च करके जो रियल चैप्टर से वही पढ़ रहा हूं ठीक है जो फेक चैप्टर से जो मिलाया गया है वो मैं आप लोगों के सामने रख रहा हूं मतलब जो मिलाया गया है वो नहीं पढ़ रहा हूँ ठीक है ताकि आप लोगो सिब सची दिखा सकूँ जो रियल चेप्टर से है हलाकि इसमें फेक चेप्टर से बहुत कम है एक या दो ही होंगे जब परम पराकरमी माव श्री किशने दौरका को लौट आए तब उन्होंने क्या किया ये मुझे बताईए बिसम बाइन जी कहते हैं जनमेजे स्रीमान यादब नंदन पराकरमी भगवान श्री किशने उन यादबों से गिरिया हुए जब दौरका को आए तब उन्होंने उस पूरी का भाली बात निरक्षन किया कमल ने श्रीकिशन ने जो नना प्रगर के धान और अतना प्राप्त किये थे उनका वे दौरका में ये तचीद रूप से संक्रक्षन करते थे और उन्हें हडपने की इच्छा भले राक्षेसों को उन्होंने मार भागाया था वह उनके मार्ग में दैत्यों और दानब बिगनड डाला करते थे मावा उस्रीकिशन ने बार पाकर उनमत दोई उन बड़े बड़े असुरों को मार डाला तत्पिश्चा नरक नामक दानब ने भगवान के कारे में बिगनड डाला अरंब किया यह समस्त देपताओं को भैवित करने बाला तता देवराज इंद्र कमहान सत्तुर था समस्त देपताओं को वादा देने बाला नरकासुर भूमी के भीतर मुर्ति लिंग में स्थित होकर देपताओं और इश्यों के पती कूल आचरन किया करता था भूमी का पुत्र होने से नरक को भूमासुर भी कहते थे उसने हाती का रूप धरन करके प्रजापती तता तता की पुत्री कसेरू के जो 14 वर्ष की अवस्तावाली तता सुन्दर अंगों से सुसबित थी उसके सामेब जाकर उसे पकड़ लिया नरकासुर प्राजूतिसपूर का राजा था भगदत भी प्राजूतिसपूर का ही राजा था जो महाबर्द युद्ध में भाग लिया था उसके शोक और भाई नश्ट हो गये थे वो मोबस सुन्दरी कशेरू को अपनी दोनों भूजाओं में दवा कर हर ले गया और इस प्रकार बोला देवी देपता और मनुश्य के पास जो नानप्रका के रतने हैं सारी पित्वी जिन रतनों को धारन करती है तेथार समुद्रों में जो रतने संची थे उन सब को आज से सभी राक्षेस देतों दानब भी तुमें ही लाग कर दिया करेंगे इस प्रकार भोमाशू ने नानप्रका के उत्तम रतना और भाती बाती के वस्तरों का उस समय अपरन किया था अपरन करके भी उसने उन पर अधिकार नहीं किया उन्हें अपने उपभोग में नहीं लाया मतलब ले जाने के बाद भी उसने उनके साथ कुछ गलत ने किया गंदर भोग की जो कन्याई थी उन्हें भी बलवान नरकासूर हर लाया था देपता और मनुष्टों की कन्याउं तथा अपसराओं के साथ सा समुदाइका भी उसने अपरन कर लिया इस प्रकास 16100 सुंदरिस्त्रियां उसके घर में 71 हो गई वे सब के सब सत्यों के मार कानुसरन करके वरत और नियुमों के पारण में ततपर हो एक बेनी धारन करती थी बैसन बैंजी कहते है जनमे जाई उदार हिदाई वाले भुमासूर ने उनके रहने के लिए मनी परवत पर एक सेश्ट पूर का निर्मान कर रहा था जिस स्थान पर वो पूर बना था वो अलका नाम से प्रसिद्ध था वो स्थान मूर नामक दैता के अधिकित प्रदेश म यह महा नसूर नरक तफश्चा के अंत में बर पाकर उनमत हो गया था पुरवकार में समस्त महा देतों ने एक साथ मिलकर भी वैसा तिंद गवर महा कर्म पाप कर्म नहीं किया था जो उस महा नसूर ने अकले ही कर डाला था उस महा देते ने कुंडलों के लिए देव माता आधिती तक का त्रिस्कार कर दिया था, पित्वी देवी ने जिससे जन्म दिया था और प्राजोदिश पूर पर जिसका अधिकार था उस नरकासूर के चार युदत मत दयत्ट द्वारपाल थे, उनके नाम इस प्रकार है, है गरीब, निसुन्द, बीर, पंचनाद, तता सरस पुत्र साइद महान असूर मूरू जो की बर्दान प्राप्त कर चुका था वो नरकासु समुचे देवियान मार्ग को घेर कर वाँ उपस्तित हो जाता और भयंकर रुप बले रक्षतों के साथ रह कर उदर से जाने वाले पुन्याद माहों को डिराया करता था उसके वद के लिए संक चक्र गदा और खड़क धरन करने वाले माह बहुष्रिक्रिष्ण विष्णी कुल में देवगी के गर्ब और वसुदेव के संयोग से प्रकट हुए उनका तेज संपूर्ण विष्णों में विख्या थे उन पूरुस प्रबर्ष्रिक्रिष्ण का निबास्तान जिसे देप्ताओं ने उपजुक्त उपाय से उपलब्द कराया था। द्वारका पूरी इंद्रे के निबास्तान अमराबती पूरी से भी अत्यन्त रमनिया हैं वो माह सगर से घिरा हुआ तथा पांच परबोतर से सुसोबित हैं देवपूरी के समान सुसोबित होने बार के नाम से विख्या थे उसमें बलराम और श्री किष्णा अदी विष्णी और अंदग बंच के सभी लोग बैठते थे और संपूर्ण और लोग जीवनी की रक्चा में दत्यचित रहते थे बरस से एक दिन की बात है सभी यदुमंसी उस सवा में विरजमान थे इतने में ही दिव्य सुगंदर से भरी हुई वायू चलने लगी और दिव्य कुश्मों की वर्सा होने लगी तरन तर दो ही घड़ी के अंदर आकास में किलकिलाहट का सब्द हुआ और तेजोरासी से घिरी हुई दिव्या कृती प्रकट हुई जो दिरे दिरे पितिवी पर आकर खड़ हो गई उस तेज पुंजे के भी तर स्वेथ हाती पर बैठे हुई इंद्रे संपुर्न देपताओ के साथ दिखाए दिये उस समय मात्मा देवराज इंद्रे का स्वागत करने के लिए बलराम स्रिकिष्ण दता राजा उगरसेन बिष्णी और अंदक बंग्ष के अन्य लो वीडियो बहुत बड़ा हो गया इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो पर पढ़ेंगे ठीक है तो तब तक के लिए धन्य बाद